Hello everyone, Indian aroma kitchen में एक बार आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है। और आज holispecial में हम बनाने जा रहे हैं kanji vada. हाँ जी, kanji vada बनाने हम जा रहे हैं क्योंकि kanji की holi पर बहुत बहुत रिक्वायरमेंट रहती है, क्योंकि हम त्योहारों पे इतना हैवी खाना खाते हैं ना, तो डाइजेस्ट करने के लिए कुछ हमारे को चाहिए ही होता है। तो बस मैंने सोचा कि आज kanji बनाते हैं। और kanji तो वैसे भी हमारे दिल्ली में तो बहुत फेमस है, holi के ऊपर kanji ना हो तो holi नहीं होती। तो बस मैं यही आपके संग रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। और holi मतलब kanji को हम किस तरीके से बनाते हैं, उसकी दाल कैसी होनी चाहिए, उसका पानी कैसे होना चाहिए, उसको कैसे रखना चाहिए, मतलब एक एक टिप और एक एक ट्रिक मैं उसके अंदर आपके साथ डिस्कस कर रही हूँ। तो प्लीज़ मेरे साथ लास्ट तक बने रहिए। और चलिए holi मनाते हैं अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ। आइए तो फिर चलें किचन में।
kanji vada बना रहे हैं तो सबसे पहले तो हमें पानी चाहिए। तो यहाँ मैंने चार लीटर पानी ले लिया है और उसे उबाल लेना है। इसे उबालना बहुत ज़रूरी है क्योंकि पानी को हमें रखना होता है। तो इसे हमने उबाल लिया और यहाँ ये सारे मसाले हैं जो मैं आपको बता देती हूँ मैंने क्या क्या लिया। मैंने एक चम्मच काली सरसों ली है और यहाँ पर मैंने तीन टेबल स्पून जो है वो राई का लिया है। और उसके बाद मैंने क्या किया, इसके अंदर मैं डाल दूँगी थोड़ी सी हल्दी, दो चम्मच के करीब मैं हल्दी डालूँगी। हल्दी से इसका रंग बहुत अच्छा आता है तो मैं इसके अंदर हल्दी डाल रही हूँ। और उसके बाद फिर हम इसके अंदर डाल देंगे लाल मिर्च पाउडर। मैंने कश्मीरी मिर्च पाउडर डाला है, आप कश्मीरी मिर्च या लाल मिर्च का पाउडर जो भी आप चाहें थोड़ा सा डाल दीजिए तो अच्छा चटपटा सा टेस्ट आ जाता है। और इसमें मैं डाल रही हूँ Hing. Hing डालने से क्या होता है कि बहुत अच्छा फ्लेवर आता है और वैसे भी डाइजेशन के टाइम पर ये आपको बहुत हेल्प करती है। kanji वैसे भी हम डाइजेशन के लिए ही पीते हैं। और अब मैं इसके अंदर डाल रही हूँ नमक। बड़ा सीधा सा हिसाब है kanji बनाने का। अगर आपने चार लीटर पानी लिया है तो चार चम्मच ही आप उसमें नमक डालिए और चार चम्मच ही राई डालिए और हल्दी और मिर्च, मिर्च अपने हिसाब से डाल दें। और बस अब इसका एक पाउडर बना लें। और इधर मेरा पानी उबल चुका है, इसको हम ठंडा कर लेंगे। ठंडा मतलब जब आप इसके अंदर मसाले डालें तो ये आपका ल्यूक वार्म होना चाहिए, बिल्कुल ठंडा भी नहीं होना चाहिए। और इसमें चार चम्मच ही मैंने दही ले लिया है। दही आप चाहें तो मिलाएं, चाहें तो ना मिलाएं, बट कई बार क्या होता है कि हमारे पास धूप नहीं होती है तो दही इस kanji को खट्टा करने में ईजी रहता है। तो यहाँ पर मैंने दही ले लिया है और उसके अंदर अपने सारे मसाले मिला लिए। और देखिए इसको ऐसा सा मैंने पेस्ट बनाकर, और अपने जो मेरा पानी था वो अब थोड़ा सा गुनगुना सा रह गया था, इसके अंदर मैं इसको मिला दूँगी और अच्छे से मिलाकर इसको हम रख देंगे। देखिए बहुत अच्छे से मैं इसको मिक्स कर रही हूँ और इसको पानी में डाल दूँगी। ये देखिए इसको धीरे धीरे करके पानी में डाल दीजिए और बहुत अच्छे से इसको मिला दीजिए, जो कि आपके मसाले जो हैं बहुत अच्छे से ब्लेंड हो जाए पानी के अंदर, अपना टेस्ट आराम से छोड़ दें। तो बस ये देखिए मैंने कर लिया और मैं इसको अच्छे से मिलाकर और इस पानी को आप तीन से चार दिन के लिए धूप में रख सकते हैं। अगर आपके पास धूप नहीं आती तो आप रूम टेम्परेचर भी पे भी छोड़ सकते हैं। मैंने दही मिला दिया तो वैसे ये खट्टा हो जाएगा, तो आप इसको रूम टेम्परेचर भी में भी रख सकते हैं और इसको रोज़ थोड़ा थोड़ा हिलाते रहिए। बस ये देखिए, ये मैंने अच्छे से मिक्स कर दिया है पानी और मेरा पानी बनके बिल्कुल तैयार है। और अब इसको मैं एक शीशे के, आप जब भी इसको स्टोर करें तो शीशे के बर्तन में करें तो बहुत अच्छा रहता है। शीशा या कांच की जो बरनी होती है उसके अंदर आप इसको करेंगे तो बहुत अच्छा रहता है। और इसको धूप में रखिए और धूप में ना भी रखें तो रूम टेम्परेचर पर रखिए एयर टाइट कंटेनर में और हिलाते रहें हर दूसरे तीसरे दिन, तो तीन चार दिन में ये पानी आपका बन के बहुत बढ़िया तैयार हो जाता है। और यहाँ मैं दाल के वड़े बना रही हूँ। मैंने उड़द की दाल ली है, ये मैंने एक कप उड़द की दाल ले ली थी और इसको मैंने तीन से चार घंटे के लिए गर्म पानी के अंदर सोक करके रख दिया था। और बस उसके अंदर फिर अब मैंने इसके अंदर थोड़ी सी मिर्च डाल दी है, हरी मिर्च डाली है और थोड़ी सी इसके अंदर अदरक डाल दिया है। और इसका हम ना इसको थोड़ा सा ज़्यादा पानी डाल के, हमने ज़्यादा पानी नहीं डालना, थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसको हम पेस्ट बना लेंगे दरदरा सा। और अब देखिए इसको वैसे तो हाथ से आपको इसको ब्लेंड करना चाहिए, इसको फेंटना चाहिए, पर हाथ से मुझे पता है आजकल सबको बड़ी मुश्किल हो जाती है, तो मैंने हैंड ब्लेंडर से इसको बीट कर दिया है। और जब ये बीट हो जाए तो अब इसके अंदर मैं अपना सीक्रेट एजेंट डालने जा रही हूँ, जो है रवा। थोड़ा सा आप इसके अंदर रवा डाल दीजिए, एक चम्मच के करीब आप इसमें रवा डाल दीजिए। तो क्या होता है कि आपके जो वड़े होते हैं ना वो अंदर से बड़े फोके और अच्छे से बन के तैयार होते हैं। तो ये मैंने थोड़ा सा रवा डाल दिया। कुछ लोग इसके अंदर बेकिंग पाउडर भी डाल देते हैं, आप चाहें तो डाल दें थोड़ा सा। और बस उसके बाद मैंने इसके अंदर नमक डाला और अब मैं डाल रही हूँ इसके अंदर ज़ीरा और हमारी दाल बनके तैयार हो जाएगी। ये देखिए इसकी पहचान है कि जब इसको फेंटें तो हाथ से फेंटें या आप ब्लेंडर से फेंटें तो ये थोड़ा सा स्टिफ होकर उसके ऊपर चिपक जाना चाहिए, गिरना नहीं चाहिए। और ये देखिए पानी में डालकर देखिए, अगर से तो आपकी पकौड़ी ऊपर तैर के आ जाती है तो आपका ये बनके तैयार है। और यहाँ मैं इनको तलना शुरू कर दिया है। आ, तो बस मैं इसको तल रही हूँ। मेरा इस टाइम जो तेल था ये मीडियम हीट के ऊपर था, थोड़ा सा तेज़ की साइड था कि एकदम तेज़ी के ऊपर जब हम डालते हैं तो एक कोटिंग आ जाती है बाहर, तो बस उतनी ही हमें चाहिए। और उसके बाद इसको स्लो कर दीजिए, थोड़ा सा मीडियम से लो पर ले आइए। और इसको देखिए पलटने का तरीका क्या है कि मैं फोक से इसको पलट रही हूँ। फोक से पलटने से क्या होता है, एक दूसरे से चिपकते नहीं और ईजिली अलग हो जाते हैं। और बस इसको थोड़ा गोल्डन गोल्डन सा आप तल के और निकाल लें। हाँ, जब भी हम वड़े बनाते हैं तो ये चीज़ हमारे को ज़रूर करनी पड़ती है कि हमारे को इसको रीफ्राई करना पड़ता है। तो एक बार जब आपको मनचाहा रंग मिल जाए तो आप इसको पाँच मिनट के लिए भी बाहर निकाल दें तो भी बहुत है। और उसके पाँच बाद पाँच मिनट बाद दोबारा से इसको तल दें। ये रीफ्राइंग जो होती है ना, इससे जो अंदर का थोड़ा सा भी कच्चापन अगर आपकी इसका होगा दाल का, तो वो सॉल्व हो जाएगी प्रॉब्लम, आपके वड़े जो अंदर से कच्चे नहीं रहेंगे। तो ये मैंने इनको रीफ्राई भी कर लिया है और ये मेरे वड़े जो हैं ये बनकर बिल्कुल तैयार हो गए हैं। ये देखिए कितने बढ़िया वड़े हैं जो बनकर मैं इनको निकाल रही हूँ। इनको एब्जॉर्बिंग पेपर के ऊपर आप निकाल लें तो सारा जो एक्स्ट्रा तेल होता है ना इसका वो निकल जाता है। और मैं थोड़े से हाथ से जो वड़े बनाते हैं चेक करके, उसके लिए मैंने दाल को लिया था, हाथ पे अपनी हथेली पे पानी रखकर उसको एक राउंड की शेप में रखा और फिर पानी से ही उसके अंदर थोड़ा सा होल कर दिया और उसको मैं डाल रही हूँ। तो ये देखिए ये वाले वड़े भी मेरे बन के तैयार हो गए हैं। तो इन वड़ों को आप दही के साथ भी खा सकते हैं।
और यहाँ देखिए मैं अब kanji मेरी बन के तैयार हो चुकी है। मैंने जो वड़े फ्राई किए थे उनको मैंने गर्म पानी में डाल दिया था आधे से पौने घंटे के लिए और निचोड़ निचोड़ के मैंने इसको kanji के पानी में डाल दिया है। और देखिए मैं आपको तोड़ के दिखा रही हूँ कितना बढ़िया मेरा vada बन गया है। और ये तो अब आपको मेरे रिएक्शन से पता लग ही जाएगा कि ये कैसी बनी बनी थी kanji. ये देखिए अब अब मेरा रिएक्शन देखिए और आपको पता लग जाएगा कि वाह क्या kanji बनी है, वाह। अच्छा एक बात आपसे कहूँगी कि इस kanji का पानी तो आप बना कर रखिए, बट इसके अंदर वड़े आप तभी डालिए जब आपको खाने हो, कम से कम तीन चार घंटे पहले आप डाल दें, वरना क्या होता है दाल के अंदर हम जब वड़े डाल के रख देते हैं तो कई बार उसकी एक अलग सी स्मेल आ जाती है जो पसंद नहीं आती है। तो जब भी आपको kanji के अंदर वड़े डालने हो तीन चार घंटे पहले डाल के उसको फ्रिज में रख दें और फिर खाएं। इसी पानी के अंदर आप बूंदी भी डाल के खा सकते हैं। इसी पानी में आप चाहें तो गाजर को उबाल के थोड़ा सा ब्लांच करके इसमें डाल दें, उसकी भी kanji बना सकते हैं। इसी ट्रिक से आप आलू की kanji भी बना सकते हैं। जो kanji आप चाहें इससे बनाइए और खाइए, अपने मेहमानों को खिलाइए। तो अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और हो सके तो बेल आइकन को ज़रूर दबा दें, जो कि आने वाली हर video की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहे। Thank you for watching, bless you all.